Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर आप सभी का स्वागत करती हूँ आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और नीचे लिखा हुआ है Part-4। It means कि ये Part-4 है और पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया है। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप एक बार जाके उन वीडियोस को देख लीजिए। आज हम अपना Part-4 करेंगे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का। तो without wasting much time let's begin this video. तो जो हमारा पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है वो क्या है उसे देखते हैं। देखिए, words uttered impiously about God, मतलब भगवान के लिए निंदात्मक शब्दों का प्रयोग करना, भगवान की निंदा करते हुए कुछ बोलना, ईश निंदा करना, इसे क्या बोलेंगे? तो पहले मैं इसका आंसर बता दूं आपको, इसे हम बोलेंगे ब्लास्फेमी। ब्लास्फेमी का मतलब होता है, uh, speaking about God in a way that shows lack of respect. भगवान के बारे में निंदात्मक शब्द बोलना, ईश निंदा करना, इसे हम बोलेंगे blasphemy, which means words uttered impiously about God. तो होप आपको क्लियर होगा ब्लास्फेमी का मीनिंग। पहला ऑप्शन देखिए, पहला ऑप्शन है एमोरल। एमोरल का मतलब होता है सदाचार विहीन, मतलब a person who don't know what is wrong and what is right. It is used for people who don't know any moral rules. ऐसा इंसान जिसको सदाचार पता ही ना हो बिल्कुल कि सही क्या है गलत क्या है, he don't care about it, ऐसे ही इंसान को बोलेंगे amoral. Then option B is philosophy. Philosophy का मतलब होता है study of ideas about the meaning of life, दर्शन शास्त्र, इसे हम बोलते हैं फिलोसॉफी, मतलब स्टडी करना कि लाइफ का क्या मीनिंग है, जीवन का क्या अर्थ है, इसे ही हम बोलते हैं philosophy. Then option C is logic. Logic तो पता ही है सबको मीनिंग इसका, अ सेंसिबल रीजन, एक प्रैक्टिकल रीजन, तर्कसंगत, इसे हम बोलेंगे लॉजिक। होप आपको क्लियर होगा हमारा पहला one word substitution that words uttered impiously about God is nothing but option D blasphemy. Next हम अपना वर्ड देखते हैं। Next question is one who compiles a dictionary, उसे क्या बोलते हैं? जो डिक्शनरी लिखता है, जो शब्दकोश को लिखता है, उसे क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा option B lexicographer. Lexicographer is a person जो डिक्शनरी लिखता है, कोशकार बोलते हैं इसे हिंदी में, मतलब शब्दकोश को लिखने वाला, डिक्शनरी को लिखने वाला, ऐसे इंसान को हम बोलेंगे लेक्सिकोग्राफर। अब ऑप्शन ए देखिए, option A is geographer. Geographer का मतलब होता है एन एक्सपर्ट इन जियोग्राफी, भूगोल का विशेषज्ञ।
Then option C is lapidist. Lapidist का मतलब होता है एक स्किल्ड वर्कर जो कि कीमती पत्थरों को काट कर उन्हें उत्कीर्ण करने की कला रखता है। ऐसे ही इंसान को बोलेंगे लैपिडिस्ट। मतलब एक इंसान, एक वर्कर जिसके पास ऐसी स्किल है जिससे कि वो जो हमारे कीमती पत्थर होते हैं, प्रेशियस स्टोन्स होते हैं, उनको काट के खड़ा करता है, उत्कीर्ण करता है। ऐसे ही इंसान को हम बोलेंगे lapidist. Then option D is linguist. Linguist means a person who knows several languages. ऐसा इंसान जिसको काफ़ी सारी भाषाओं का ज्ञान हो, भाषाविद इसे बोलते हैं हम लोग, मतलब विदेशी भाषाओं का अच्छा जानकार, ऐसे इंसान को हम बोलेंगे लिंग्विस्ट। होप क्लियर है आपको ये वाला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी कि one who compiles a dictionary, इसे हम बोलेंगे lexicographer. Next is a small room in a big house, hotel, ship etcetera where glasses, dishes, spoons, food etcetera are kept. मतलब ऐसी जगह को क्या बोलते हैं जहाँ पे ग्लासेस, डिशेस, स्पून्स, फूड, मतलब जो किचन वेयर्स होते हैं या फिर जहाँ पे हम लोग खाना रखते हैं, ऐसी जगह को क्या बोलेंगे? तो आप सब इसका आंसर ऐसे तो जानते ही हैं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पेंट्री। पेंट्री ऐसी जगह होती है जहाँ पे हम लोग, अ, खाने को रखते हैं, an area where food is kept, इसको बोलेंगे हम लोग पेंट्री। और हम अपने किचन वेयर्स को भी यहाँ पे रखते हैं, जो हमारे बर्तन होते हैं उनको हम यहाँ पे रखते हैं। अब जो ऑप्शन ए है पोर्टिको, उसे देखिए और ऑप्शन सी देखिए मेजेनिन। मेजेनिन और पोर्टिको क्या होता है इसको मैं डायग्राम के थ्रू आपको बताती हूँ। आप यहाँ पे एक डायग्राम देख सकते हैं अपने सामने। यहाँ पे ये जो चीज़ है, जो पहला वाला आपको पिक्चर दिख रहा है, इसे हम लोग बोलेंगे पोर्टिको, और जो दूसरा वाला पिक्चर दिख रहा है इसे हम बोलेंगे मेजेनिन। पोर्टिको क्या होता है? पोर्टिको होता है एक खंबेदार छत वाला प्रवेश द्वार। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये, ये एंट्रेंस दिख रहा है आपको, यहाँ पे ये आपको एंट्रेंस दिख रहा है, ठीक है। और ये एंट्रेंस जो है, इस एंट्रेंस के आ-, आगे आपको दो खंबे दिख रहे होंगे, है ना। तो ये खंबे के ऊपर एक छत टिकी हुई है, ऐसे एंट्रेंस को हम लोग बोलते हैं पोर्टिको। और जो साइड में आपको दूसरा पिक्चर दिख रहा है वो है मेजेनिन का। मेजेनिन क्या होता है? It is a floor that is built between two floors. एक फ्लोर जो कि दो फ्लोर्स के बीच में बनाया गया है। ऐसा जनरली आप कार के शोरूम्स में देखते होंगे, या फिर, अ, आप कोई भी ऑटोमोबाइल शोरूम में जाते हैं, या फिर आप किसी, अ, मॉल में जाते हैं, वहाँ पे भी आप इसको देखते हैं। और जनरली अब क्या होता है कि अब लोग अपने घर में भी ऐसा इंटीरियर बनाते हैं सुंदर सा, इसे हम मेजेनिन बोलते हैं। मतलब दो फ्लोर्स के बीच में जो एक फ्लोर होगा उसे मेजेनिन बोलेंगे। और जनरली यहाँ पे सीढ़ियाँ प्रोवाइड की जाती हैं जिससे कि हम उस बीच वाले फ्लोर पे जा सकें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये, ये एक ग्राउंड फ्लोर है, यहाँ पे ऊपर एक दूसरा फ्लोर है और बीच में आपको एक ये फ्लोर दिख रहा होगा ना, इस फ्लोर को ही हम लोग बोलते हैं मेजेनिन। मतलब it is a floor that is built between two floors. और मैंने आपको जैसा बताया कि सीढ़ियाँ प्रोवाइड की जा सकती हैं यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे ये सीढ़ियाँ दी गई हैं जिससे हम ऊपर जा सकते हैं। तो ऐसे ही स्ट्रक्चर को हम लोग मेजेनिन बोलते हैं। I hope आपको क्लियर होगा।
तो ये जो हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन यहाँ पे लगना चाहिए, यहाँ पे हो जाएगा आंसर बी पेंट्री, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ, यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट। ठीक है, a small room in a big house, hotel, ship etcetera where glasses, dishes, spoons, food etcetera kept, वो होता है हमारा पेंट्री। नेक्स्ट देखिए, art of writing for newspapers and magazines. जो न्यूज़पेपर और मैगजीन्स के लिए लिखने की कला होती है इसे क्या बोलते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जर्नलिज्म। देखिए जर्नलिज्म एक आर्ट है या फिर जर्नलिज्म एक प्रोफेशन है जिसमें ज-, जो जर्नलिस्ट होता है वो पहले न्यूज़ को कलेक्ट करता है और फिर उस न्यूज़ को लिखता है, इसी को हम लोग बोलते हैं जर्नलिज्म। और वो जो न्यूज़ लिखी जाती है वो न्यूज़पेपर और मैगजीन्स के लिए लिखी जाती है। ठीक है, तो इस आर्ट को हम लोग जर्नलिज्म बोलेंगे। अब ऑप्शन ए देखिए, option A is literature, literature तो साहित्य होता है, आप जानते ही हैं। देन ऑप्शन बी जर्नलिज्म, जो मैंने आपको बता दिया। Then option C is biography. Biography को हम हिंदी में बोलते हैं जीवनी, मतलब story of a person's life but it is written by someone else. किसी इंसान के जीवन का परिचय, किसी इंसान के जीवन की कहानी, लेकिन उस कहानी को उस इंसान ने खुद नहीं लिखा है, उस कहानी को किसी और ने लिखा है, इसे ही हम लोग बोलते हैं biography. Then option D is artistry. Artistry means skill of an artist, किसी कलाकार की कला, उस कलाकार का कौशल, इसे हम बोलेंगे आर्टिस्ट्री। होप आपको क्लियर है कि art of writing for newspaper and magazines को हम लोग बोलते हैं journalism. Then a cure for all disease, जितनी भी बीमारियाँ हैं उन सब बीमारियों की दवा, इसे हम क्या बोलेंगे? तो इसे हम लोग बोलेंगे पैनेशिया। पैनेशिया का मतलब होता है सर्व रोग हर, मतलब ऐसी दवा जो कि हर बीमारी को हर ले, हर बीमारी को खत्म कर दे, ऐसी बीमारी को हम बोलते, ऐसी दवाई को हम बोलते हैं पैनेशिया। होप आपको क्लियर है, a cure for all disease वो हो जाएगा पैनेशिया। अब जो दूसरे ऑप्शन हैं उनको देखिए। Option A is laxative. Laxative का मतलब होता है ऐसी दवा जो कि पेट साफ करने के लिए यूज की जाती हो, ठीक है, तो पेट साफ करने वाली दवा उसे हम बोलेंगे लैक्सेटिव। देन ऑप्शन डी देख लीजिए, option D is purgative. Purgative का मतलब भी वही है जो मतलब लैक्सेटिव का है। तो ये जो लैक्सेटिव है और ये परगेटिव, इन दोनों का मीनिंग सेम है। वो दवा जो कि पेट साफ करने के लिए ली जाती है, जनरली आपको पता है कि, अ, चूर्ण वगैरह हम कुछ खाते हैं ना, कुछ चूरन वगैरह खाते हैं जब हमारा पेट साफ नहीं होता, उसे ही हम लोग बोलते हैं लैक्सेटिव परगेटिव, ठीक है। देन ऑप्शन सी देखिए, antidote. Antidote is a medicine that is taken और given to counteract a particular poison, ठीक है। ऐसी दवा जिसको हम किसी पॉइजन को खत्म करने के लिए यूज करते हैं, मतलब अगर बॉडी में कोई पॉइजन है तो उस पॉइजन को खत्म करने के लिए जो दवा हम यूज करेंगे उसे हम एंटीडोट बोलेंगे। हिंदी में इसे बोलेंगे विषहर औषधि, ठीक है, विष को हर लेने वाली औषधि, मतलब विष को खत्म करने वाली, जहर को खत्म करने वाली जो दवाई होगी उसे हम एंटीडोट बोलते हैं। होप आपको क्लियर है। A cure for all disease, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पेनेशिया।
तो फ्रेंड्स, ये कुछ वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। आई होप, अ, ये सारे क्लियर होंगे अभी आपको। अगर स्टिल आपको डाउट है तो आप इस वीडियो को एक बार रिपीट करके देखिए। और जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री भी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का बन चुका है, तो अगर आपने नहीं देखे वो वीडियोस भी तो प्लीज़ एक बार जाके उनको देख लीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि आपका सपोर्ट हमें बहुत मोटिवेट करता है और हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है ताकि हम और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए लाते रहें। आगे फिर मिलेंगे अच्छे शोज़ के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.